ज्ञान की संस्कृति एक आवश्यक विषय। वाणी पीठिया से bhagavad gita के अनुसार ज्ञान के संवर्धन में अठारह वस्तुएं हैं। ज्ञान की ऐसी संस्कृति से व्यक्ति धीरे धीरे अभिमान रहित, घमंड से रहित, अहिंसक, सहनशील, सरल, महान आध्यात्मिक गुरुवार के प्रति समर्पित और आत्मसंयमी बन जाता है। ज्ञान की संस्कृति से व्यक्ति चूल्हा और घर से अनासक्त हो जाता है और मृत्यु, जन्म, बूढ़ापा और बीमारी के कारण होने वाले दुखों के प्रति सचेत हो जाता है और ज्ञान की सारी संस्कृति भगवान वासुदेव की भक्ति में सेवा में समाप्त होती है। इसलिए ज्ञान की सभी विभिन्न शाखाओं को विकसित करने का अंतिम उद्देश्य वासुदेव है। वासुदेव से मिलने के पारलौकिक स्तर तक ले जाने वाली ज्ञान की संस्कृति ही वास्तविक ज्ञान है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स कल्चर ऑफ नॉलेज श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण bhagavad gita के अनुसार ज्ञान के संवर्धन में अठारह वस्तुएं हैं। ज्ञान की ऐसी संस्कृति से व्यक्ति धीरे धीरे अभिमान रहित, घमंड से रहित, अहिंसक, सहनशील, सरल, महान आध्यात्मिक गुरुवार के प्रति समर्पित और आत्मसंयमी बन जाता है। ज्ञान की संस्कृति से व्यक्ति चूल्हा और घर से अनासक्त हो जाता है और मृत्यु, जन्म, बूढ़ापा और बीमारी के कारण होने वाले दुखों के प्रति सचेत हो जाता है और ज्ञान की सारी संस्कृति भगवान वासुदेव की भक्ति में सेवा में समाप्त होती है। श्रीमद् भागवत एक दशमलव दो अट्ठाईस से उनतीस। विद्वान संतों को भौतिक अस्तित्व की सर्वोत्कृष्ट बीमारी के रूप में इस प्रकार की झूठी प्रतिष्ठा से घृणा महसूस होती है। सभी अच्छे कार्य, ज्ञान की संस्कृति, ध्यान, तपस्या इत्यादि जो कुछ भी किया जाता है, ये सभी गतिविधियां इस भौतिक रोग को सुधारने के लिए हैं। ईश्वर का संदेश अध्याय दो, ऐसा सत्य त्रिविध दुखों को नष्ट कर देता है। महान ऋषि व्यासदेव अपनी परिपक्वता में द्वारा संकलित ये सुंदर भागवत ईश्वर प्राप्ति के लिए अपने आप में पर्याप्त है। किसी अन्य शास्त्र की क्या आवश्यकता है? जैसे ही कोई ध्यानपूर्वक और विनम्रतापूर्वक भागवत का संदेश सुनता है, ज्ञान की इस संस्कृति से परम भगवान उसके हृदय में स्थापित हो जाते हैं। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक दो। ज्ञान की ऐसी संस्कृति से व्यक्ति धीरे धीरे अभिमान रहित, घमंड से रहित, अहिंसक, सहनशील, सरल, महान आध्यात्मिक गुरुवार के प्रति समर्पित और आत्मसंयमी बन जाता है। ज्ञान की संस्कृति से व्यक्ति चूल्हा और घर से अनासक्त हो जाता है और मृत्यु, जन्म, बूढ़ापा और बीमारी के कारण होने वाले दुखों के प्रति सचेत हो जाता है और ज्ञान की सारी संस्कृति भगवान वासुदेव की भक्ति में सेवा में समाप्त होती है।
श्रीमद् भागवत एक दशमलव दो अट्ठाईस से उनतीस। ऐसी भक्तिपूर्ण गतिविधियों को हमारी दैनिक गतिविधियों के साथ समन्वयित करना तकनीकी रूप से कर्मयोग के रूप में जाना जाता है। ज्ञान की संस्कृति के साथ मिश्रित होने पर वही भक्ति गतिविधियां तकनीकी रूप से ज्ञान योग कहलाती हैं। लेकिन जब ऐसी भक्ति गतिविधियां ऐसे सभी कार्यों या मानसिक ज्ञान की सीमाओं को पार कर जाती हैं, तो इस स्थिति को शुद्ध पारलौकिक भक्ति या भक्ति योग कहा जाता है। ईश्वर का संदेश अध्याय दो। विद्वान लोग आत्मा के सुख और दुख पर बहुत अधिक जोर देते हैं, जो आत्मा है और शरीर और मन के अस्तित्व से परे है। जब हम ज्ञान की ऐसी संस्कृति में प्रवेश करते हैं तो इसे पारलौकिक ज्ञान कहा जाता है। मार्शल अर्जुन ने खुद को एक भौतिकवादी मूर्ख के रूप में चित्रित किया, जिसके पास कोई पारलौकिक ज्ञान नहीं था, सिर्फ हमें सिखाने के लिए जो शत प्रतिशत भौतिकवादी मूर्ख हैं। ईश्वर का संदेश अध्याय एक। ज्ञान की संस्कृति या रहस्यमय योग द्वारा हृदय की शुद्धि किसी व्यक्ति के लिए कुछ समय के लिए ठीक हो सकती है, लेकिन ये रासायनिक प्रक्रियाओं द्वारा रुके हुए पानी की थोड़ी मात्रा को साफ करने जैसा है। पानी का ऐसा साफ होना कुछ समय के लिए रुक सकता है और तलछट नीचे बैठ जाती है, लेकिन थोड़ी सी हलचल से सब कुछ गंदा हो जाता है। विचार ये है कि भगवान की भक्ति सेवा ही हृदय को हमेशा के लिए शुद्ध करने का एकमात्र तरीका है, जबकि अन्य तरीके कुछ समय के लिए सही रूप से अच्छे हो सकते हैं, मन की उत्तेजना के कारण फिर से मैला हो जाने का खतरा होता है। श्रीमद् भागवत दो दशमलव आठ पाँच। इसलिए ज्ञान की वास्तविक संस्कृति क्षेत्र से नहीं बल्कि क्षेत्रज्ञ से संबंधित है। हमें इन सभी विषयों पर अधिक विस्तार से चर्चा करने का पूरा अवसर मिलेगा, लेकिन फिलहाल हम केवल ये जानकर संतुष्ट हो सकते हैं कि क्षेत्रज्ञ, पुरुष या भोक्ता सभी ज्ञान का केंद्रीय उद्देश्य है, क्योंकि यह क्षेत्रज्ञ ही है जो सब कुछ बनाता है, भौतिक शरीर और मन और संबद्ध भौतिक तत्वों के साथ संयोजन में। ईश्वर का संदेश अध्याय एक।